हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक नई वीडियो में। आज हम बात करने वाले फ्रेंड जो कि मेरे पास है रेडमी के थर्टी। तो मैं इसमें बात करने वाला हूँ फ्रेंड टैप sound को कैसे vibrate करें। जी हाँ फ्रेंड, आज की वीडियो में यही सीखेंगे। और फ्रेंड इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस में आप बड़े आसानी से आप जो है फ्रेंड टैप sound को बंद कर सकते हैं। तो आपको क्या करना होगा, आपको सबसे पहले सेटिंग्स को आपको ओपन कर लेना है। तो चलिए सेटिंग्स को ओपन कर लेते हैं। सेटिंग्स को आपको ओपन करने के बाद आपको इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो अब इसमें आपको क्या करना है, इसमें जो है फ्रेंड आपको sound को आपको ओपन कर लेना है, sound and vibrate. यहाँ पे सर्च सेटिंग्स का ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे जो है आपको क्या लिखना है, यहाँ पे लिख देना है आपको टैप sound. तो आपको यहाँ पे ऑलरेडी देखने को मिल जाएगा, आप यहाँ से भी vibrate कर सकते हैं। और किसी किसी में नहीं होता है तो उसके लिए क्या करें, उसके लिए फ्रेंड मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगा। तो आपको क्या करना है, आपको ऊपर की ओर स्लाइड करना है। ऊपर की ओर स्लाइड करने के बाद आपको जो है sound पे, सॉरी फ्रेंड, आपको एडिशनल सेटिंग्स को आपको, सॉरी फ्रेंड, आपको सेटिंग sound को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलता है। अब एडिशनल सेटिंग्स को आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं टैप sound जो है मैंने पहले से ही vibrate कर रखा है। आप भी करना चाहते हैं तो मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ टैप sound कैसे vibrate होता है। तो आपको इस पे जो है इसे ओपन कर लेना है। ये जो है vibrate हो चुका है, तो आप इसी तरह से टैप sound को vibrate कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड आज के वीडियो में बस इतना ही। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।